इस वीडियो मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने फोन से अपने डिलीटेड मेल को कैसे रिकवर कर सकते हो अगर आपका मेल कभी गलती से डिलीट हो जाता है और अगर आपको उसे रिकवर करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यादा यूश्फूद होने वाली है हाला कि आपको अपने अकाउंट के इंपोर्टेंट मेल को इंपोर्टेंट मार कर लेना चाहिए उसके लिए सिंप्ली आपको इस पर टैप करना होगा और यहां तीन डॉट पर क्लिक करके सिंप्ली मार के इंपोर्टेंट पर क्लिक करना होगा उससे क्या होगा कि आप उस वाले मेल को दूसरी जगह से भी यूज कर पाऊगे आपको सिंप्ली ये तीन लाइन पर क्लिक करना है और यहां पर click करने के बाद आपको यहां एक important का section मिल जाएगा इस पर जैसे click करोगे तो आपको वाला mail देखने को मिल जाएगा तो फटाफ़र से मैं आपको अपना mail delete करके उससे recover करके दिखा देता हूं यह हमारी Gmail है इसमें से मैंने कोई mail अपना delete मार देता हूं यह learning with similar rules को मैं delete मार रहा हूं यहां delete पर click करके simply मैं इसे delete कर दूँगा इस store करने के लिए आपको simply यह तीन बाले lines पर click करना होगा यहां एक बाद आपको एक option देखने को मिलेगा यहां पर बीन का आपको नीचे scroll करना है यहां पर आपको एक बीन का option देखने को मिल जाएगा आपको simply इस पर click करना होगा और यहां आपने जो भी message delete किया होगा वो आपको यहां मिल जाएगा यहां इस साफ साफ लिखा होगा है कि items जो भी बीन में है वो 30 दिन के बाद अपने आप permanently delete कर दिये जाएगे तो आपको 30 दिन के अंदर ही इसे बापर से recover करना होगा mail को recover करने के लिए आपको simply इस पर tap करना होगा tap करने के बाद यहां पर आपको एक read or unread का option मिल जाएगा आपको 3 dot पर click कर देना है और यहां पर सबसेक top में आपको एक option मिलेगा move to आपको simply इस पर click करना होगा और यह आपसे decide कर रहे है यह आपसे पूछेगा कि आप primary में बेदना चाहते हो social में बेदना चाहते हो मैं primary select कर लेता हूँ और यह यहां bin से delete हो गया अब यह आपको यह वाला email आपको primary में मिलेगा आपको simply अपने primary inbox में चले जाना है और आप यहां देख सकते हो यही वाला email था हमारा learning with same rules जो की हमाया recover हो गया है delete करने के बाद भी तो इस तरीके से आप recently deleted emails को recover कर सकते हो अगर वो email आपने 30 दिन के अंदर delete किये है तो बट अगर आप permanently deleted message को recover करना चाहते हो मतलब कि अगर आप अपने deleted message को 30 दिन के बाद recover करना चाहते हो तो सिर्फ आप Google recovery message tool से ही कर सकते हो बट उसमें surety नहीं होती है कि आपकी message recover हो ही जाएगी आपकी message recover हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है वो Google team पे depend करती है फिर वीडियो काफी informative लगी होगी अगर इस वीडियो से related कोई query आपकी दिमाग में आ रही है तो आप हमसे comment section में बूच सकते हो और अगर comment करने जा ही रहे हो तो रास सेम आपको एक subscribe का बटम भी दिखेगा आप subscribe भी कर सकते हो फिलाल इस वीडियो के लिए night thank you so much